एस्टर योगी पहला एस्ट्रोजर कंसल्टेशन सेर्फ और सेर्फ एक रुपे में अभी डाउनलोड करें नमस्कार दोस्तों एस्टर योगी हिंदी यूटूब चैनल में आचारी सनी राजद्वारा आप सबका हर दिख स्वागत है प्रेदर्स को आज फर्वरी 2030 के लिए सिंग राशी मासिक राशी फल के बारे में विचार करेंगे प्रेमित्रों सिंग राशी के जातकों के लिए यह महीना बहुत ही सांदार रहने वाला है फर्वरी प्यार का महीना और आप इस समय अपने पार्टनर के साथ खास पलों का आनंद उठा सकते हैं सुनिश्चित करें कि आप एक साथ एक हेल्थी रिलेशन्सिप इस्थापित करें ताकि आप हर छोटी सी छोटी बात एक दूसरी के साथ सेयर कर शकें इसके साथ ही आपको अपने कैरियर पर भी ध्यान देने की जरूरत है ताकि आपको कोई महत्पुर्ण अवसर हाथ से नय जाने दें आठ फरवरी को बुध मकर राशी में गोचर करेंगे जब आप हाड़ वर्क करना सुरू करेंगे तो यहाँ आपको जीवन में महान चीजे हासिल करने में मदद कर सकता है इस अवधे में आपके राश्ते में कई बाधाएं आएंगे लेकिन आपको अपने लक्ष पर फोकस रखने की जरूरत है इस प्रकार आप बाद में समय के साथ अपने परिश्रम का अच्छा परणाम प्राप कर सकते हैं इसके अलावा अपने भाई बहनों के साथ एक मजबूत रिस्ता इस्थापित करें ताकि आप एक साथ अपने सिक्रेट्स सेयर कर सके और एक अच्छे बॉंडिंग बना सके उनके साथ इस महीने में 13 फरवरी को सूर्य एक अध्भुत समय पर कुमराशे में प्रविस्थ कर रहे हैं इस तोरान अपने फाइनेंसियल इस्तिती को बहतर करने का समय आ चुका है ताकि आप कुछ समय के लिए अपने इंकम को इस्तिर कर सके ये बात सब जानते हैं कि नेगेटिविटे से बचते हुए अपना पसंदीदा काम करने के लिए बहुत मेहनत करने पड़ती है हाला कि आपके पास ऐसे असाधहारण काम करने का साहस और विचार पहले से है इसके लिए आपके मन में जरूरी है कि आप अपने आसावादी प्रस्नेलिटी की उपयोगिता को समझे जो आपको सबसे बड़ी ताकत दे रही है फरवरे 15 को सुक्र मेन राशी में गोचर करेंगे इस गोचर में अपने प्रस्नल और प्रोफेशनल लाइफ को बहतर बनाने का समय बहुत अच्छा है इस समय कोई भी डिसीजन ले सकते हैं आप दोनों को बहतरिन तरीके से बैलेंस करने में सक्षम होंगे आपका परिवार आपके लिए चिंता का कारण बन सकता है इसलिए अपने माता पिता के साथ जगड़ा और असहमती से बचने के लिए आपको डिक्लोमेटिक सब्दों का प्रियोग करना चाहिए हाला कि बहुत जल्द उन्हें अपने गलतियों का एहसास होगा और आपकी प्रेस्टनल लाइफ में सांती दुबारा से वापस आ जाएगे बुद 27 फरवरी को कुम राशे में गोचर कर रहे है इस समय सफलता आपके जीवन में कदम रखेगे लेकिन इसे हासिल करने के लिए आपको बहुत मेहनत करने की जरूरत है यह समय है जब आपका बाधाओं और नकार अत्मकताओं से बचना चाहिए और जितना संबव हो सके अपने काम पर फोकस करना चाहिए वरना आप विशेश रूप से अपनी प्रोफेशनल लाइफ से सम्मंदित महत्वण अवसरों को खो सकते हैं फरवरी का महीना आपके लिए बहुत ही महत्वण रहने वाला है आप महत्वण डिसीजन लेने में सक्षम होंगे और जो लंब पेंडिंग कारियों को पूरा करें वरना यह जटिन हो जाएगा और आप बहुत जल्द अपना इंटर इंट्रेस्ट खो देंगे इसके अलावा ध्यान रखे कि आप लोगों के टिपडियों के बिना वे अपने प्रेस्टनल और प्रोफेशनल लाइफ को हैंडल करने में सक